आज से फाइव इयर्स बैक मैं घर घर जाके ट्यूशन्स पढ़ाया करता था। जब YouTube चैनल शुरू किया, अकेला शुरू किया था, तो मेरे फादर की आंखों में आंसू थे। मैं आपको गारंटी दे के कह सकता हूं, YouTube पे जितने भी निश हैं सब में लोग करोड़ों रुपए अर्न कर रहे हैं। अगर आप ऑफलाइन में सेम प्रोफेशन से जितना अर्न कर रहे हैं, टेन टाइम्स ज्यादा विद इन अ वन ईयर आप YouTube से सेम प्रोफेशन को लाके कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपसे वो फाइव पॉइंट शेयर करने वाला हूं। हेलो दोस्तों, मैं हूं Amresh, YouTube channel Mahatmaji technical and we make creators से। आज मैं आपसे शेयर करने वाला हूं कि आप अपने प्रोफेशंस को YouTube पे कैसे ला सकते हैं या फिर YouTube को एज अ प्रोफेशन कैसे बना सकते हैं। आपके माइंड में बहुत सारे डाउट होते होंगे जब आप YouTube पे YouTube की ही वीडियोस देखते हैं कि आप YouTube से अर्निंग कैसे स्टार्ट कर सकते हैं या फिर YouTube को अपना प्रोफेशन कैसे बना सकते हैं। कई बार आपको डाउट होता है कि यार ये यूट्यूबर्स इतने पैसे वाकई कमा पाते हैं YouTube से, क्वेश्चन मार्क है, हो भी सकता है डाउट। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपसे वो फाइव पॉइंट शेयर करने वाला हूं जिसके बाद आप ये समझ जाएंगे कि यस, ये बिल्कुल सही है और सही तरीके से अगर मैंने काम किया तो जो मेरा प्रोफेशन है उसको मैं YouTube पे लाके अच्छे खासे रेवेन्यू और जो मुझे चाहिए नेम और फेम वो मैं ले सकता हूं। या फिर मेरे पास कुछ भी नहीं है रियल वर्ल्ड में तब भी मैं YouTube को एक प्रोफेशन बना सकता हूं। थोड़ा सा मैं आपको अपने बारे में बताना चाहता हूं। आज से फाइव इयर्स बैक मैं घर घर जाके ट्यूशन्स पढ़ाया करता था, लेकिन हमेशा मेरे अंदर एक चाह थी कि यार मुझे कुछ अलग करना है। आज भी हमेशा लगता है कि कुछ अलग करना है। वैसे ही सडनली मैंने भी YouTube पे वीडियोस देखी, जैसा आज आप लोग मेरे चैनल पे मेरी वीडियोस देखते होंगे, मैंने भी किसी की वीडियोस देखी, मुझे भी लगा यार ये लोग यूट्यूबर्स जब बाहर जाते हैं इंडिया गेट पे या किसी भी प्लेस पे, किसी अदर स्टेट्स में, तो वहां पे इनके लिए सौ लोग, डेढ़ सौ लोग, दो सौ लोग आ जाते हैं और उनसे सेल्फी लेते हैं। ऐसा हो रहा है क्या भाई? तो मैंने कहा यार ये तो मेरे को भी करना है। उस टाइम पैसों की चाह नहीं थी, लेकिन आज चीज़ें बदल गई हैं। पाँच साल हो चुके हैं, अब लोग YouTube को एज अ प्रोफेशन समझते हैं। कई बार हमें पता ही नहीं होता कि आखिर हम YouTube पे आके करें क्या, जो कि थोड़ा सा मैं समझाना चाहूंगा उससे पहले कि आप youtuber क्यों बनना चाहते हैं। इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी मैं आपसे शेयर करूंगा। देखिए होता क्या है कि आ, आ, हमेशा जब हम youtuber बनना चाहते हैं तो हमें दो चीज़ों की सबसे बड़ी रिक्वायर्ड होती है। पहला नेम एंड फेम एंड दूसरा पैसा। सबको चाहिए इस दुनिया में, किसी को नेम फेम ज़्यादा चाहिए, पैसा थोड़ा कम चाहिए। किसी को पैसा ज़्यादा चाहिए, नेम फेम थोड़ा कम भी मिलेगा तो चलेगा। और YouTube एक परफेक्ट कॉम्बैक्ट प्लान है जहां पे आपको दोनों चीज़ें भरपूर मात्रा में मिलती हैं। लोग आपसे उतना ही प्यार करते हैं और पैसा भी यहाँ पे बिल्कुल सही मिलता है। मैं इनफैक्ट यूं कहूं कि अगर आप ऑफलाइन में सेम प्रोफेशन से जितना अर्न कर रहे हैं, टेन टाइम्स ज़्यादा विद इन अ वन ईयर आप YouTube से सेम प्रोफेशन को लाके कर सकते हैं। इनफैक्ट आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। छोटा सा एक स्टोरी शेयर करूंगा। आज आप सोचिए आपकी एज 20 से 22 साल की है और आपका दिल में आया कि यार मैं क्या बनूं क्या बनूं, और आपको लगता है कि यस मैं बाकी यूट्यूबर्स की वीडियो या Mahatmaji Technical की वीडियो या फिर और भी यूट्यूबर्स हैं जो मोटिवेशनल वीडियोस बनाते हैं, उनके वीडियोस देख के मैं मोटिवेशनल स्पीकर बनना चाहता हूं, और आप बन भी गए। आपने देखा और आप बन गए। आपने एक वीडियोस बनाई जो कहीं ना कहीं ब्रेकअप से बाहर निकालने की वीडियोस थी। सडनली वही उसी टाइम किसी का दिल टूटा और उसने बहुत भावुक होकर YouTube पे वीडियो सर्च की और आपकी वीडियो आ गई। उसने वो वीडियो पूरी देखी और देखने के बाद उसके अंदर वो कॉन्फिडेंस आया कि यस, वो मूव ऑन कर सकता है, और उसने मूव ऑन किया। लेकिन करने से पहले एक कमेंट लिखा आपको कि brother thank you so much यार, और आपने वो कमेंट पढ़ा, आपको बहुत अच्छा लगा। उस टाइम आपकी एज 20-25 के अंडर में है। आप जब रोड पे चलते होंगे, आपके रिलेटिव्स हैं, सब आपको भाई ब्रदर बोलते होंगे। आपको ब्रदर ये सुनना एक कॉमन लगता होगा, लेकिन आफ्टर 30 इयर्स, 30 साल बीत जाने के बाद मुझे नहीं लगता कि जब आप 50-60 की उम्र में होंगे, किसी चेयर पे बैठे होंगे और कोई भी गुजरता होगा तो आप चाहे कितने भी स्वस्थ क्यों ना हो, हेल्दी क्यों ना हो, हर कोई आपसे आके यही पूछता होगा कि आपकी तबीयत कैसी है। हर कोई हवा मार के चला जा रहा है, आपको बुरा लग रहा है, मैं बिल्कुल ठीक हूं यार, क्यों पूछ रहे हो मेरी तबीयत का? हर कोई पूछ रहा है दादाजी आप ठीक तो हैं, आपको बुरा लग रहा है। लेकिन उसी टाइम अगर आपका मन करे कि मुझे दोस्त सुनना है, भाई सुनना है, तो आप अपने ऐप का। अब दूसरी बात आ गई कि निश को चुना कैसे। तो सबसे पहला पॉइंट यह है कि आप जिस भी प्रोफेशन में ऑफलाइन वर्क कर रहे हैं, सेम चीज को YouTube पे ला सकते हैं। सिंपल वर्ड में बात करूं, अगर आप कुकिंग रिलेटेड ज्यादा इंटरेस्ट है, किसी होटल में काम करते हैं, शेफ हैं, आप इसको YouTube पे ला सकते हैं। आप फाइनेंस रिलेटेड वर्क करते हैं, आप लोगों को एडवाइस करते हैं फाइनेंस रिलेटेड, आप उसको YouTube पे ला सकते हैं। आपका शौक है ट्रैवलिंग का, आप ट्रैवल एजेंसी में काम करते हैं, इसका मतलब यह है कि आपको ज्योग्राफिकल आइडिया है कि भाई किस स्टेट में जाने पे कितना पैसा लगता है, फ्लाइट की टिकट्स क्या हैं, आपको लेह लद्दाख कैसे जाना है, आप ट्रैवलिंग रिलेटेड वीडियो बना सकते हैं। इट मीन्स कि जिस भी प्रोफेशन में आप ऑफलाइन हैं, आप इसको ऑनलाइन लेके आ सकते हैं। तो एक तो बहुत सिंपल तरीका हो गया। दूसरा यह है कि सर समझ ही नहीं आता कि करें क्या इंटरनेट पे आके, क्योंकि जो मैं ऑफलाइन कर रहा हूं मैं उससे बहुत परेशान हूं। तो इंटरनेट पे बहुत सारी चीजें हैं जिनसे आप शुरुआत कर सकते हैं। अगर आपको ट्रैवलिंग का शौक है कि मुझे ट्रैवल घूमना बहुत पसंद था, मैं जब भी मुझे ऑफिस से ऑफ मिलता था या मैं घर वाले मुझे छोड़ते थे, मैं घूमने निकल जाता था, उस टाइम आप ट्रैवलिंग रिलेटेड वीडियोस बना सकते हैं, आप कुकिंग रिलेटेड वीडियोस बना सकते हैं, आप टेक्निकल वीडियोस बना सकते हैं, आप किसी को मोटिवेशनल वीडियोस बना के मोटिवेट कर सकते हैं। बहुत छोटे-छोटे तरीके हैं, अगर आप इंटरनेट पे सर्च मारें 100 से भी ज़्यादा निश मिल जाएंगे आपको जिस पे आप वीडियोस बना सकते हैं। बहुत आसान है टॉपिक को चुनना, लेकिन इसके बाद जो मेन चीज़ है वो है कंसिस्टेंसी। एक youtuber को अगर कंसिस्टेंट आप नहीं रखेंगे तो YouTube से आप निकल जाएंगे, क्योंकि जहां पे इतना नेम फेम पैसा चाह सब कुछ है, वहां पे कंपटीशन भी तो होगा, और जहां कंपटीशन है वहां पे हमेशा आपको डेवलप करना होगा। तो सबसे की फैक्टर्स जो मैं मानता हूं वो है कंसिस्टेंट होना। आपके अंदर स्किल की कमी है, हो सकती है स्किल नहीं होगा उतना अप टू द मार्क, लेकिन अगर आप कंसिस्टेंट वर्क करते हैं, मुझे इसके लिए कोई एग्जांपल देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जितने भी लोग ये वीडियोज इस टाइम देख रहे हैं वो कहीं ना कहीं इस मैच्योरिटी लेवल के तो हैं जिन्होंने बहुत सारी स्टोरी कंसिस्टेंट लेवल की सुनी होगी।
सो, वहीं पे अगर आप YouTube पे कंसिस्टेंट वीडियोस बनाते हैं, अब भाई सिंपल सी बात है, कंसिस्टेंट की डेफिनेशन है क्या? क्या डेली वीडियोस बनानी पड़ेगी क्या? नहीं। जिस भी प्रोफेशन में आप हैं, सबसे पहले सर्च करिए कि उस टाइप के यूट्यूबर्स वीक में कितनी वीडियोस बनाते हैं। अगर वो वीक में सिक्स वीडियोस बनाते हैं तो यस, आपको सिक्स वीडियोस बनानी पड़ेंगी, नहीं तो आप उससे बहुत पीछे हो जाएंगे। हाँ, मैं मानता हूं कि स्टार्टिंग में शायद आप सिक्स वीडियोस ना बना पाए, लेकिन आपके अंदर माइंड में यह होना चाहिए कि नेक्स्ट वन मंथ टू मंथ के बाद मुझे सिक्स वीडियोस ही बनानी है। अगर आपके कॉम्पिटिटर्स वीक में सिर्फ दो वीडियोस बनाते हैं तो यस, आपका टारगेट ये होना चाहिए कि मुझे वीक में सिर्फ दो वीडियोस की डिलीवरी करनी है। शायद वो दो तो लाइक दो वीडियोस बनाने में आपको कई बार तीन महीने का सामना करना पड़े, शायद उसमें बहुत सारा वर्क हो, लेकिन आपका टारगेट यही होना चाहिए कंसिस्टेंट में। मैं आपको अपनी एक स्टोरी शेयर करता हूँ। जब मैंने YouTube स्टार्ट किया और आज से तीन साल पहले जब मैंने पहला josh talk दिया, तो मैंने अपनी वो पुरानी बातें शेयर करी कि यस, मेरे लाइफ में क्या बदलाव आए। जब मैं यहाँ से घर गया तो मेरे फादर की आंखों में आंसू थे और उन्होंने मुझसे कहा था कि बेटा तुम पुअर कब थे? तो मुझे उस दिन वो अपनी बात याद आ गई कि इस दुनिया में एक ही इंसान वो होता है जो आपको कभी एहसास नहीं दिलाने देता कि आप गरीब हैं, जब तक आपको खुद ये बात पता नहीं चल जाती, वो होते हैं पिता। सो, मैं उनकी बातों को सुन के शुरू से ही जब मैंने YouTube स्टार्ट करा तो मैंने उनसे शेयर किया कि पापा मैं वीडियोस बनाना चाहता हूँ। उन्होंने कहा तुम एक ऐसी पोजीशंस पे हो जहाँ पे लोग तुम्हें टीचर कहते हैं, तुम वीडियोस कैसे बनाओगे, पढ़ाने जा रहे हो ये वीडियोस, और स्टार्टिंग की वीडियोस बहुत वाहियात होती हैं। मैं आपसे शेयर करता हूँ, जितने भी लोग आप जिस भी प्रोफेशन में होंगे, आप सोचेंगे कि यार मैं वीडियोस बनाऊंगा, आप सोचेंगे आपकी वीडियो उम्दा क्वालिटी की होगी, लोग आपको देख के कहेंगे वाह मजा ही आ गया आपकी वीडियो देख के, तो आप भ्रम में होंगे क्योंकि पहली वीडियो आपकी बहुत वाहियात होगी जो शायद आप खुद ना देख पाएँ। नेक्स्ट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो मेरा ये मानना है कि जब आपने निश चुन लिया है तो ये समझना है कि जब आप YouTube पर सर्च करेंगे ना, तो होम की स्क्रीन पे जब भी आप अपना लैपटॉप ओपन करेंगे, आपको हमेशा एक ऐसी वीडियो दिखेगी जिसमें पॉइंट वन परसेंट की मेहनत है और मिलियंस में व्यूज होंगे। आपको लगेगा यार यस्टरडे पूरा आठ घंटा खराब किया मैंने, मैं ऑफिस तक नहीं गया, बॉस के डांटे सुन लिए, वहां से आने लग गए, फोन आ गया भाई तुम अब तुम छोड़ो यार ये काम धाम, तो अपनी YouTube की वीडियोस बनाओ। और ये बंदा सिर्फ पांच मिनट लगा के कुछ भी डाल के वीडियो बना रहा है, मिलियंस में व्यूज हैं। एक और चैनल तो मैं ऐसा खोलूंगा, अगर हम अपने चैनल पे फोकस रहते हैं तो एक और चैनल मैं ऐसा ओपन करूंगा। हम यही बहुत बड़ी गलती करते हैं। मैं आपको गारंटी दे के कह सकता हूं, YouTube पे जितने भी निश हैं सब में लोग करोड़ों रुपए अर्न कर रहे हैं। तो आपको ये घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है कि इस निश में बहुत पैसा है, इस निश में कम पैसा है। नहीं, सभी प्रोफेशंस में YouTube पे बहुत पैसा है। सिर्फ फर्क ये पड़ता है कि आप उस प्रोफेशन को कितने दिल से करते हैं। जितना उस प्रोफेशन में आप घुसेंगे उतना ही आप आगे बढ़ते चले जाएंगे। सो मेक श्योर जब भी आप अपना निश चुने तो सब कुछ भूल के सिर्फ उस पर फोकस करें, अपनी स्किल को ग्रो करें। मैं हमेशा ये मानता हूं, यूट्यूबर्स मेरे पास आते हैं। तकरीबन ढाई साल पहले मैं भोपाल में गया, मुझे पता ही नहीं था कि भोपाल कहाँ है। फ्लाइट पकड़े उतरा और जब मैं वहाँ पहुँचा तो 800 youtuber मुझसे मिलने आ गए। ये है YouTube का नेम और फेम। कितना प्यार मिलता है जब आप आ, किसी दूसरे शहर में जाते हैं और अनजान लोग आपसे बहुत प्यार कर रहे होते हैं और ऐसा लगता है जैसे ये तो बरसों के दोस्त हैं आपके, बस आप भूल गए, ये तो आपको जानते हैं। जब मैं वहाँ पहुँचा तो मुझे ये चीज़ समझ आई कि यस, ये है YouTube की पावर। तो अब अगर आप निश पे वर्क करते हैं तो वो समझते हैं। और उस टाइम मैंने उन जितने भी यूट्यूबर्स को देखा, जितने भी लोग सीरियस उस वर्कशॉप पे थे, सीरियस अपने निश पे काम कर रहे थे, आज वो मिलियन से भी ज़्यादा क्रॉस है। उनकी अर्निंग लाखों में है। जिनके पास फोन खरीदने के पैसे नहीं थे वो आज गाड़ियों में घूमते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने निश पे काम किया। सो मेक श्योर आप अपने निश पे ही काम करिए और आगे बढ़िए। मैं थोड़ा सा आपको अपने बारे में बताना चाहूंगा कि मैंने भी कुछ इस तरीके से आगे बढ़ा। आज से फाइव इयर्स बैक जब YouTube चैनल शुरू किया, अकेला शुरू किया था, एक लैपटॉप ऑन किया, मोबाइल फ़ोन हाथ में था, मोटिवेशनल वीडियोस बनाता था। आप सोचिए कि आपका एक वन बी एच के फ्लैट हो, जहां पे आपकी एक वाइफ हो, एक बच्चा हो, एक फादर हो, सब घर में माहौल बहुत अजीब सा हो, विदाउट एसी, और रात को आप बैठ के एक मोबाइल फ़ोन में मोटिवेशनल वीडियोस बना रहे हैं। I can't imagine कि आ, शायद हम कर भी पाए या नहीं, लेकिन मैंने उसको एक प्रोफेशन समझा। मैंने एक चीज़ सीखी कि कैमरे पे मेरी अलग लाइफ होनी चाहिए और रियल वर्ल्ड में अलग लाइफ होनी चाहिए। लेकिन आज आपके साथ उल्टा होगा। जब आप कैमरे पे आएंगे ना, आपकी हो जाएगा हेलो दोस्तों आज के इस वीडियो में, और रियल में आप बहुत लाउडली बोल रहे होंगे। यही चीज़ें चेंज करनी है अपने को। कुछ टाइम बाद ऐसा होगा जब आप कैमरे पे बहुत ज़्यादा खुश होंगे, शायद रियल में बहुत उदास हो, और ये कैमरे की लाइफ आपको बनानी है। सो, मैंने जब स्टार्ट किया, जब वहाँ से मैं आगे बढ़ा धीरे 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 धीरे, स्टार्टिंग मैंने खुद से करी थी, और आज नाउ जब मैं ये वीडियोस दे रहा हूँ आपको, जब आप सुन रहे हैं, जब ये वीडियो बना रहा हूँ मैं, इस टाइम मेरे ऑफिस में फुल टाइम 35 लोग काम करते हैं, जो कि कहीं ना कहीं सारा काम YouTube रिलेटेड वर्क है। मैंने क्या किया ऐसा? मैंने कुछ भी नहीं किया। मैंने एक निश पकड़ी, लगातार मैं उस पर काम करता रहा, करता रहा, करता रहा। कई बार अप्स भी थे तो कई बार डाउन आए, लेकिन हमेशा मैं उस चीज़ पे काम करता रहा और ये चीज़ आगे बढ़ी। अब बात आती है कि सर क्या वाकई YouTube से पैसा मिलता है? मैं आपको बता दूं, YouTube से दो तीन तरीके से बहुत अच्छी खासी रेवेन्यू मिलती है। पहली कि जब आप वीडियोस बना के डाल देते हैं, थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हुए, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम हुआ, आपका चैनल मोनेटाइज। YouTube आपके चैनल पे वीडियोस लगाता है, जहां से 55% पार्ट वो आपको देता है और 45% वो खुद रखता है। ये एक ऐसे रेवेन्यू है जो जिसे आप बहुत ज़्यादा लग्जरी नहीं में नहीं जा सकते, लेकिन एक अच्छी खासी रेवेन्यू देता है जो आपकी सैलरी, और अगर आप जॉबलेस है तो उससे तो कहीं ज़्यादा होगी। लेकिन जो सेकेंडरी रेवेन्यू है स्पॉन्सरशिप, वो बहुत अच्छी खासी लेवरेज देता है, आपको स्टार कास्ट फील दिलाता है। आप अपने घर में कह रहे होंगे अरे मैंने फला कंपनी का ऐड किया यार, तीस सेकंड के मुझे लाखों रुपए मिल रहे हैं।
ये रेवेन्यू बहुत ज़्यादा होती है, जो कि तभी मिलती है जब आप एक निश को पकड़ते हैं और लगातार उस पर वर्क करते हैं। अगर आप मिक्स पे चले गए, देखा इस वीडियो में ज़्यादा व्यूज़ हैं वो बना दिया, उस वीडियोस पे ज़्यादा व्यूज़ हैं वो बना दिया, कभी भी आपको वो जो सेकेंडरी रेवेन्यू है उसमें एक ह्यूज कैप नहीं मिलेगा। इसीलिए आप अपने निश पे काम करते रहें और आपकी रेवेन्यू लाखों में ज़रूर है। इस टाइम मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, जैसे मैंने शुरू में कहा कि आपको डाउट है, आपको डाउट है ही नहीं। डाउट होता तो इस वीडियो को आप यहाँ तक नहीं देखते। आपको बिल्कुल भी डाउट नहीं है कि YouTube से पैसे नहीं आते, YouTube से पैसे आते हैं और यही फ्यूचर है। जैक मा ने एक बात कही थी कि आज से 30 साल बाद अगर आप डिजिटली नहीं आए हैं तो आपका बिजनेस शट डाउन हो जाएगा, लेकिन उन्हें पता ही नहीं था कि कोविड और ये सारी चीज़ें आने वाली हैं। जैसे ही अब सिर्फ 5 साल बाद अगर आप अपने प्रोफेशंस को ऑनलाइन लेके नहीं आते हैं तो आपका बिजनेस वाकई शट डाउन हो जाएगा। सो मेक श्योर, मैं अपनी बात को यहीं पे ख़त्म करता हूं कि आप अपने प्रोफेशंस को, या प्रोफेशन नहीं भी है तो YouTube को या फिर वीडियो रिलेटेड प्लेटफॉर्म को अपना प्रोफेशन बनाइए और यही फ्यूचर है। बस दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।
अगर आप इस टॉक के एंड तक पहुंच चुके हैं तो मैं आपको josh talks का एक दूसरा रूप भी दिखाना चाहता हूं, जिससे मैं काफ़ी देर से जुड़ा हुआ हूं और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है कि वो क्या कर रहे हैं। josh talks ने एक नया ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है जोश स्किल्स। अब वो नया नहीं रहा, काफ़ी टाइम से है, लाखों लोग उसको अब यूज़ करते हैं। और जोश स्किल्स पे आप अपनी ज़िंदगी के लिए कोर्सेज ढूंढ सकते हैं। वो कोर्स नहीं जो आपको physics, chemistry, commerce, business studies पढ़ाएंगे, वो कोर्सेज जो आपकी ज़िंदगी में आपको कैसे जीना चाहिए वो सिखाएंगे। मैंने खुद जोश स्किल्स पे बहुत सारे कोर्सेज बनाए हैं, पब्लिक स्पीकिंग पे, इमोशनल क्राइसिस कैसे हैंडल किया जाए, अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप की जाए। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। आज ही डाउनलोड करें जोश स्किल्स का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं।